हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं poonam mor और आज हम आर्टिकल 5 टू 11 को कवर करेंगे। इसमें बेसिकली, बेसिकली नागरिकता के बारे में बताया गया है कि हम भारत की नागरिकता को कैसे प्राप्त कर सकते हैं और ये पार्ट 2 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि भाग 2 में कवर किए गए हैं। पार्ट 1 हम पहले कर चुके हैं, अब हम पार्ट 2 कवर करेंगे। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आर्टिकल 5 क्या कहता है? Article 5, it provided for citizenship on commencement of the constitution. मतलब इसमें कुछ तरीके बताए गए हैं कि हम भारत की नागरिकता कैसे प्राप्त कर सकते हैं। फर्स्ट है all those domiciled and born in India were given citizenship. Domicile मतलब पंजीकरण, जिनका पंजीकरण भारत में हुआ हो और वो भारत में पैदा हुए हों तो वे तो उन लोगों को भारत की नागरिकता मिल जाती है। Second point is even those who were domiciled but not born in India, मतलब जिनकी डोमिसाइल तो भारत की है परंतु उनका जन्म भारत में नहीं हुआ, but either of the whose parent was born in India were considered citizenship. परंतु इसमें एक कंडीशन है, अगर उनके माता या पिता में से एक किसी का जन्म भारत में हुआ है तो उसको सिटीजनशिप मिल सकती है, चाहे वह भारत में पैदा हुआ हो या ना हुआ हो। Next point is anyone who had been an ordinary resident for more than 5 years too was entitled to apply for citizenship. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर कोई इंडिपेंडेंस से पहले, मतलब आज़ादी से पहले 5 साल तक भारत में रहा हो तो उस व्यक्ति को भी भारत की नागरिकता प्राप्त हो सकती है। Next is article 6, it provided right of citizenship of certain persons who have migrated to India from Pakistan. उन लोगों के बारे में बताया गया आर्टिकल 6 में जो पाकिस्तान से इंडिया में आए हैं, माइग्रेट हुए हैं। Since independence was proceed by partition and migration, Article 6 laid down that anyone who migrated to India before July 19, 1948 would automatically become Indian citizen if either of his grandparent or parents was born in India. मतलब जुलाई 19, 1948 से पहले जो भारत में आ चुके हों पाकिस्तान से और उनके माता-पिता में से एक या ग्रैंड पेरेंट्स इंडिया में पैदा हुए हों तो उनको भी भारत की नागरिकता मिल जाएगी। Next is but those who entered India after this date, मतलब जुलाई नाइनटीन, 1948 से बाद में आए हों तो उनको रजिस्टर करवाना पड़ेगा।
Next is article 7. Right of citizenship of certain migrants to Pakistan is a special provisions for persons who have migrated to Pakistan after March 1, 1947 but returned to India subsequently. मतलब क्या हुआ कि आर्टिकल 7 में बताया गया है जो लोग 1 मार्च 1947 के बाद वापस पाकिस्तान में चले गए हों और फिर पाकिस्तान से लौटकर भारत में आ गए हों तो उनके लिए क्या किया जाएगा। उनके लिए बताया गया है कि उनको एक कंडीशन दी जाएगी, उनको पहले रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, मतलब कुछ लेटर लिखना पड़ेगा, फिर उनको छः महीने भारत में रहना पड़ेगा। जो लोग पाकिस्तान से आए हैं उनके बारे में बताया गया है, तभी जाकर उनको भारत की नागरिकता मिलेगी। नेक्स्ट इज आर्टिकल 8। इसमें क्या बताया गया है, it provided rights of citizenship of certain persons, कुछ लोगों की अधिकार, नागरिकता के अधिकार of Indian origin residing outside of India, मतलब कि जो भारत से बाहर रह रहे हों। Any person of Indian origin residing outside India who or either of whose parents or grandparents born in India could register himself or herself as an Indian citizen with Indian diplomatic mission. मतलब अगर ऐसे व्यक्ति जिनके वंश का कोई व्यक्ति भारत का नागरिक हो और वह खुद भी भारत से बाहर रह रहा हो, तब भी वह भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। कैसे? उनको रजिस्टर करवाना पड़ेगा और इंडियन डिप्लोमेटिक मिशन के तहत वह भारत के नागरिक कहलाएँगे। Article 9, persons voluntary acquiring citizenship of foreign state not be citizen. No person shall be a citizen of India by virtue of Article 5 or be deemed to be a citizen of India by Article 6 or Article 8 if he has voluntarily acquired the citizenship of foreign state. मतलब आर्टिकल 9 यानी कि अनुच्छेद 9 में बताया गया है कि अगर अपनी इच्छा से वॉलेंट्रीली अपनी इच्छा से दूसरे देश में चला जाता है और वापस लौट कर नहीं आता बहुत सालों तक, तब उसकी नागरिकता समाप्त हो जाएगी भारत की। और इसमें आर्टिकल 5, आर्टिकल 6 और आर्टिकल 8 कुछ भी लागू नहीं होगा। Article 10, It states that every person who is or is to deemed to be a citizen of India under any of the foregoing provisions of this part shall, subject to provisions any law that may, may be made by Parliament, continue be such citizen.
मतलब प्रत्येक नागरिक जो भारत का नागरिक है या समझा जाता है, यदि संसद इस प्रकार के किसी भी विधान का निर्माण करे, यानी कि लॉ का, यह आर्टिकल 10 बताता है। Next is and last is article 11, parliament to regulate the right of citizenship by law. Nothing is foregoing provisions of this part shall derogate from the power to parliament to make any provision with respect to the acquisition and termination of citizenship and all other matter relating to the citizenship. अनुच्छेद 11 में यह बताया गया कि संसद यानी कि parliament के पास यह राइट है कि वह नागरिकता के और उसकी समाप्ति यानी कि एंड के करने के या फिर नागरिकता के किसी भी मैटर यानी विषय विषय के बारे में लॉ बना सकता है। यह parliament के पास पावर है। Thank you, thank you so much. अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ share, like और subscribe ज़रूर कीजिए। आज हमने part second of constitution complete कर लिया है।